हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 6th की worksheet No 43, जो कि twenty first December two thousand twenty one की वर्कशीट है। एंड आज का सब्जेक्ट है बच्चों साइंस। और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है the living organisms and their surroundings. तो चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं हैबिटेट क्या होता है। The region or place where an organism lives is termed as its habitat. यानी एक ऐसी जगह जहाँ पे कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म रहता है उसको हम हैबिटेट कहते हैं। Habitat provides an organism everything it needs. यानी एक हैबिटेट में वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करने की क्षमता होती हैं जो कि एक ऑर्गेनिज्म को चाहिए होती हैं, जैसे कि फूड है, शेल्टर है और सेफ ब्रीडिंग प्लेस है। ठीक है, अभी जो हैबिटेट्स हैं वो जनरली टू टाइप्स में क्लासीफाई किए जाते हैं। फर्स्ट है टेरेस्ट्रियल, यानी कि लैंड में रहने वाले ऑर्गेनिजम्स, एंड सेकंड है एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, यानी कि वो ऑर्गेनिज्म जो कि वाटर में रहते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले समझते हैं डेजर्ट हैबिटेट। तो डेजर्ट्स में small animals stay in burrows. देखो होता क्या है, डेजर्ट में गर्मियों में दिन के समय बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, इस वजह से जो एनिमल्स होते हैं वो ज़मीन में खुदाई करके एक गहरा गड्ढा बनाते हैं और उसके अंदर चले जाते हैं और रात के समय बाहर निकलते हैं। इससे वो अपने आप को गर्मी से बचा रहे होते हैं। अगर हम प्लांट्स की बात करें तो leaves are either absent or very small as spines. तो होता क्या है, जनरली लीव्स में छोटे छोटे से पोर्स होते हैं जिसको हम स्टोमेटा कहते हैं, और इस स्टोमेटा के थ्रू वाटर का लॉस होता है प्लांट की बॉडी के अंदर से। तो अगर जो डेजर्ट में प्लांट्स रह रहे हैं तो उन्हें जनरली पानी तो मिल नहीं पाता है, मिलता भी है तो बहुत स्मॉल अमाउंट में पानी मिलता है। इस वजह से उनकी जो लीव्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा छोटी होती हैं, जिस वजह से उनकी बॉडी पे जो स्टोमेटा के नंबर्स होते हैं वो बहुत कम हो जाते हैं और वाटर का लॉस उनकी बॉडी से बहुत कम होता है। ठीक है, जो उनकी स्टेम होती हैं वो भी थिक होती हैं और वैक्सी होती हैं, अगेन वाटर लॉस को बचाने के लिए होती हैं। और जो रूट्स होती हैं वो गहराई सॉइल के अंदर काफ़ी ज़्यादा गहराई में जाती हैं। क्यों? क्योंकि सॉइल के अंदर पानी बहुत नीचे होता है, तो इनकी जो रूट्स होती हैं वो भी बहुत नीचे तक जाती हैं जिससे इन्हें पानी मिल सके। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं हम कैमल का, जो कि डेजर्ट में रहता है। तो डेजर्ट की गर्मी से खुद को बचाने के लिए उसके जो लेग्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग होते हैं। अब ये जो एक्सक्रीट करता है वाटर का लॉस यानी जो होता है यूरिन के थ्रू, वो भी बहुत स्मॉल अमाउंट में होता है और इसका जो डंग होता है वो ड्राई होता है क्योंकि इसके अंदर से पानी बहुत कम निकल पाता है। ठीक है, और ये पानी के बिना एक काफ़ी ज़्यादा समय तक रह पाता है, यानी इसकी बॉडी की स्ट्रक्चर ऐसी है जिससे ये डेजर्ट में सर्वाइव करने लायक बन पाता है। इसके बाद हम देखते हैं एक्वेटिक हैबिटेट। तो सबसे पहले हम देखते हैं पॉन्ड्स। पॉन्ड्स में क्या होता है, most of the organisms have streamline body, यानी कुछ इस तरीके की उनकी स्ट्रक्चर होती है जो उनको स्विम करने में हेल्प करती है। और इनमें गिल्स भी होते हैं क्योंकि गिल्स वाटर के अंदर जो डिसॉल्व ऑक्सीजन होती है उसको एब्जॉर्ब करने में हेल्प कर पाते हैं। In aquatic plants roots are reduced, stems are hollow and light. तो जो एक्वेटिक प्लांट्स होते हैं क्योंकि वो पानी में ही रह रहे होते हैं तो उनकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत छोटी होती हैं। जैसे डेजर्ट में हमने देखा रूट्स बहुत ज़्यादा बड़ी होती हैं जिससे उन्हें पानी मिल पाए। अब क्योंकि ये जो रूट्स जो ये एक्वेटिक हैबिटेट है इसमें प्लांट्स ऑलरेडी पानी में ही रहते हैं तो इसलिए जो इनकी रूट्स होती है वो बहुत छोटी होती है जिससे कम अमाउंट में पानी इनकी बॉडी में जा सके। जो इनके स्टेम्स हैं वो हॉलो होते हैं जिस वजह से काफ़ी हल्के होते हैं और वाटर में ईजिली स्विम कर सकते हैं और उसके अंदर डूबते नहीं हैं। ठीक है, लीव्स जो होती हैं वो ब्रॉड होती हैं और रिबन की तरह होती हैं क्योंकि इनकी बॉडी पे फिर स्टोमेटा के नंबर्स इंक्रीज़ हो जाते हैं और वाटर का लॉस इनकी बॉडी से आसानी से हो पाता है। अब एक हम एक्वेटिक हैबिटेट में रहने वाले एनिमल की बात करें तो वो है फ़िश। अब इसकी बॉडी की स्ट्रक्चर क्या होती है, स्ट्रीमलाइंड होती है, बॉडी कवर होती है स्केल से एंड have fins. अब इसकी बॉडी कवर होती है स्केल से, इससे क्या होता है कि जो इसकी स्किन है वो वाटर के कांटेक्ट में आकर सड़ती नहीं है। ठीक है, और इनमें गिल्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये जनरल एक फ़ीचर है उस एनिमल का जो कि एक्वेटिक हैबिटेट में रहते हैं। तो उस हैबिटेट में रहने के लिए ये सारी चीज़ें होती हैं जो इन्हें पॉसिबल बना पाती हैं कि वो उस इन्वायरमेंट में रह पाते हैं, उन्हें एबल बना पाती हैं। ठीक है, अब इसके बाद कुछ क्वेश्चंस हैं, हमें डिफाइन करना है इन सारे टर्म्स को। फर्स्ट है हैबिटेट। तो हैबिटेट की डेफिनेशन ऊपर हमने पढ़ी ही थी, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। ठीक है बच्चों, सेकेंड पार्ट है B part, characteristics of desert plant. Desert plant के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, चलिए लिख लेते हैं। तो बच्चों बी पार्ट का आप आंसर इस तरीके से स्टार्ट करेंगे, इन डेजर्ट प्लांट्स, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक सारा लिखेंगे और ये बी क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है सी पार्ट जिसमें हमसे पूछा है special features of stem of aquatic plants. जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं उनके स्टेम के स्पेशल फीचर्स क्या होते हैं, चलिए देख लेते हैं। तो बच्चों सी पार्ट का आप आंसर लिखेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक, stems are hollow and light.
नेक्स्ट है डी पार्ट जिसमें पूछा हुआ है special features of stem and leaves of desert plants. तो जो डेजर्ट प्लांट्स हैं उनके स्टेम्स एंड लीव्स के हमें स्पेशल फीचर्स लिखते हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। तो बच्चों डी पार्ट का आप आंसर यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है ई पार्ट जिसमें हमसे पूछा है special features of camel and fish. तो कैमल एंड फिश के तो इन्होंने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑलरेडी यहाँ से लेकर यहाँ तक कैमल के लिखे हैं और यहाँ से लेकर यहाँ तक फिश के लिखे हुए हैं, और ये आंसर आ जाएगा ऑप्शन ई का, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की हमारी साइंस की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.